सत श्री अकाल जी। आज की जो वीडियो है वो है CBSE Board की, जिसमें आपका टेंथ या प्लस टू का डुप्लीकेट डीएमसी अप्लाई करना है। अगर लॉस्ट हो गया तो क्या उसका प्रोसीजर है CBSE Board से निकालने का। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अगर मार्कशीट निकालनी हो या migration निकालना हो तो ये दोनों प्रोसेस जो हैं वो ऑनलाइन है। तो यहाँ आपने देखिए फ़ीस जो इनकी लिखी हुई है वो टोटल जो फ़ीस है आप देख सकते हैं। अगर आप फाइव इयर्स तक का है वो टू फिफ्टी है विद पोस्टल चार्जेस होंगे। More than five to ten years का है तो फाइव हंड्रेड हो गए विद पोस्टल चार्जेस सेपरेट। अगर more than ten to twenty years का बैक है तो वो वन थाउजेंड हो गए। तो यहाँ आपने अपना सिलेक्टिव टेंथ या प्लस टू का जो भी आपने अगर migration लेना है या आपने डुप्लीकेट डीएमसी लेना है तो उसके बाद फिर ये आपने कैंडिडेट का रोल नंबर और पासिंग ईयर, ठीक है जी, पासिंग ईयर के बाद फिर आप अपने आना है पासिंग ईयर, ये कैंडिडेट पासिंग ईयर हो गया और कैंडिडेट का नाम और फादर नेम, तो ये सर्च करना है। तो ये पोर्टल जैसे ही खुलेगा तो उसमें वो आपसे पूछेगा कि आपको अर्जेंटली चाहिए या आपको पंद्रह दिन में चाहिए। अगर आपने अर्जेंटली लेना है तो वन थाउजेंड फ़ीस होगी विद, और उसकी फैसिलिटी ये भी है कि बाय हैंड लेना है आपने तो आपको बाय हैंड भी मिल जाएगा। अगर आप कहते हो कि मुझे पोस्टल चाहिए तो अर्जेंटली में टू डे का प्रोसेस होता है और वो आपके घर के रिस्पेक्टली आपके घर के एड्रेस पर आ जाता है। तो एक आईडी प्रूफ भी आपने अपलोड करना होता है, अपना आधार कार्ड आप अपलोड कर सकते हैं या ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट की कॉपी, कोई भी आपका आईडी प्रूफ आप अपलोड कर सकते हैं। आगे ये आएगा। उसके बाद जो है अगर आप पंद्रह दिन का लिए करते हैं तो फाइव फाइव हंड्रेड फ़ीस है विद आपके चालीस रुपये या सौ रुपये जो भी पोस्टल चार्जेस है, और किस एड्रेस पर पोस्ट करना है वो और फ़ोन नंबर। तो ये सब फ़ीस जो है आपने ऑनलाइन फ़ीस पे करनी है। और जब आप फ़ीस पे करोगे उसके बाद आपके पास एप्लीकेशन एक नंबर आ जाएगा। उस एप्लीकेशन नंबर से आप अपना ये एप्लीकेशन नंबर आप अपना ट्रैक कर सकते हो। जब आप फ़ीस पे कर दोगे तो ये एप्लीकेशन ट्रैकिंग नंबर आ जाएगा, तो आप ट्रैक कर सकते हो। अगर आप पोस्टल लेते हो तो पंद्रह दिन बाद आ जाता है फाइव हंड्रेड। अगर आप अर्जेंटली करते हो तो थ्री डेज़ बाद आपका पोस्टल आ जाता है, तो इसमें आपको वो ट्रैकिंग आईडी भी मिल जाता है। और ये रिस्पेक्टफुली आप अपने रीजन सेंटर CBSE Board से जाके बाय हैंड भी ले सकते हैं। तो ये CBSE Board ने जो है ऑनलाइन पोर्टल बनाया और ऐसे ही इमी migration का बनाया। तो जो migration है वो भी आप ऑनलाइन अप्लाई करिए। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आप डायरेक्टली जो है ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आप ज़्यादा अपना बाय हैंड लेना चाहते हो तो बाय हैंड मिल जाएगा, बाय पोस्ट लेना चाहते हो तो बाय पोस्ट मिल जाएगा। तो उसके बाद जो है फ़ीस भी इन्होंने जो है सर्कुलेट निकाला है CBSE Board ने, तो इसका जो लिंक है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये जो है सेंटर बोर्ड ने जो ये फ़ीस बता रखी है आप देख सकते हैं। इसमें जो आपने रिवाइज़ है जो मैंने आपको पहले बताया है कि अगर फ़ीस इसमें है कि पाँच सौ हज़ार तो मैंने बता दिया, अगर अगर बीस साल पुराना आपका सर्टिफिकेट है तो दो हज़ार है। migration डुप्लीकेट लेना है ढाई सौ रुपया है। डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट जो है ढाई सौ रुपये, प्रोविज़न सर्टिफिकेट दो सौ रुपया, तत्काल में लेना है अर्जेंटली तो फाइव हंड्रेड है। करेक्शन कोई डीएमसी करनी है, डेट ऑफ में डेट ऑफ बर्थ करनी है वन थाउजेंड, वेरिफिकेशन मार्कशीट करनी है टेंथ एंड प्लस टू की तो उसके फाइव हंड्रेड है पर डॉक्यूमेंट फ़ीस। तो ये फ़ीस का जो है लिंक भी है, आप ये चेक कर सकते हैं। नोटिस इशू करा है और सारा प्रोसेस जो CBSE Board का है वो ऑनलाइन हो गया। डुप्लीकेट डीएमसी और migration ये दो जो आप कर सकते हैं ऑनलाइन। बाकी सारा सिस्टम जो करेक्शन करनी है या आपने कोई चेंजेस करानी है वो सारा सिस्टम जो है ऑफलाइन है। सिर्फ दो चीज़ें आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो आप घर बैठे जो है अपना डुप्लीकेट डीएमसी और migration ले सकते हैं, आपको CBSE Board में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये दो आप फैसले। अगर आप CBSE Board की ट्रांसक्रिप्ट लेना चाहते हो, वेरिफिकेशन कराना चाहते हो CBSE Board की, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर पर। CBSE Board के अलावा काफ़ी यूनिवर्सिटी एंड बोर्ड की हम लोग ट्रांसक्रिप्ट प्रोवाइड करवाते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।